हेलो दोस्तों and welcome to Auto Gear India. तो आज हम बात करेंगे अशोक लीलैंड 2820 के बारे में। यहाँ पे आप इसका Cowl मॉडल देख रहे हैं और ये Cowl विद चिचिस के साथ आता है और ये केबिन एंड चिचिस के साथ भी आता है और ये केबिन विद लोड बॉडी के साथ आता है। केबिन में आपको ऑप्शन मिलता है कि आप एम सीरीज ले सकते हैं, you series ले सकते हैं या एन सीरीज का केबिन ले सकते हैं, वो डिपेंड करता है आप कि कौन सा लेते हैं। और इसकी जो प्राइस स्टार्ट होती है वो एक शोरूम वो तीस लाख सत्तर हज़ार रुपये के समथिंग इसकी प्राइस स्टार्ट होती है और पूरे चालीस लाख तक जाती है। एक बार आप नियर बाय डीलर से कंफर्म कर सकते हैं क्योंकि जो इसकी प्राइसेस है वो अप डाउन होती रहती है। और जो इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है वो अट्ठाईस हज़ार किलो इसका ग्रॉस व्हीकल वेट है। तो आज इस वीडियो के अंदर इसके Cowl मॉडल के बारे में बात करेंगे, लेकिन आपको अगर हमारी तरह ट्रक पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। अगर आपको किसी और ट्रक की वीडियो देखनी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमको आप बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस तरीके का इसके अंदर आपको फ्रंट मिलता है। फ्रंट में आपको यहाँ पे दो हेलोजन बल्ब्स मिलते हैं और इंडिकेटर भी यहीं पे आपको प्लेस मिलता है। प्लस यहाँ पे रिफ्लेक्टर टेप वगैरह देख सकते हैं। और जो बम्पर मिलता है काफ़ी सॉलिड मेटल बम्पर मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। सेम सेटअप आपको साइड में मिलता है। नीचे भी आपको एक मेटल बम्पर मिलता है। और यहाँ पे अट्ठाईस बीस एच जी की बैजिंग, यहाँ पे अशोक लेलैंड का लोगो और यहाँ पे अशोक लीलैंड की बैजिंग मिलती है सिल्वर कलर में, काफ़ी शानदार दिखती है ये। और जो ये Cowl का जो फ्रंट फेस है वो काफ़ी अच्छा लगता है। वहाँ पे अवतार की बैजिंग मिलती है आपको। और ओवरऑल आप कुछ इस तरीके से आपको ये Cowl मॉडल मिलता है। इसके अंदर आपको जो लोडिंग स्पैन मिलते हैं वो 20 फीट, 22 फीट, 24 फीट, 26 फीट, 28 फीट, 30 फीट और 32 फीट तक आपको लोडिंग स्पैन मिलता है। मतलब पूरा 20 फीट से 32 फीट तक का आपको लोडिंग स्पैन मिलेगा। और व्हील बेस भी उसी के हिसाब से वेरी होता है। सैंतालीस सौ एम एम से स्टार्ट होता है इसका व्हील बेस और छियासठ सौ एम एम जाता है। और प्राइस भी उसी के अकॉर्डिंग वेरी होती है। तो अगर आपको जिस मॉडल का आपको ये ट्रक लेना है, जिस लोडिंग स्पैन में लेना है, उसकी प्राइस अलग होगी। तो एक बार आप नियर बाय डीलर से कंफर्म कर सकते हैं कि इस लोडिंग स्पैन में इसकी प्राइस कितनी होगी। और इसके अंदर आपको जो फ्रेम मिलता है वो एच एस एस मटेरियल का फ्रेम मिलता है, जो कि बोल्टेड कंस्ट्रक्शन के साथ आता है। अशोक लीलैंड ने काफ़ी अच्छा यहाँ पे मटेरियल यूज़ किया है और यहाँ से ईजिली चढ़ के इसके अंदर जा सकते हैं। अब इसके टायर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको two ninety five slash ninety R twenty के ट्यूब टायर्स मिलते हैं, अपोलो के टायर्स मिलते हैं। और पीछे भी आप देख सकते हैं सेम टायर साइज आपको पीछे मिलता है। और एक बार रियर से देख लेते हैं इसको। रियर से कुछ इस तरीके का दिखता है। और इसके अंदर आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और रियर में जो एलईडी लाइट्स मिलते हैं वो भी काफ़ी अच्छी है। और पीछे आपको एक बम्पर मिलता है। तो कुछ इस तरीके से रियर इसका दिखता है।
तो अब इसके रियर एक्सल और सस्पेंशन के बारे में बात कर लेते हैं। जो रियर में इसके अंदर आपको सस्पेंशन मिलता है वो सेमी इलेप्टिकल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलता है, जो कि पैराबॉलिक हेल्पर स्प्रिंग के साथ आता है। और ऑप्शनल में आप स्लीपर सस्पेंशन भी इसके अंदर ऑप्ट कर सकते हैं। और जो रियर में एक्सल मिलता है वो fully floating single speed R A R five point two nine slash five point five seven slash six point one seven मिलता है। और ऑप्शनल में आप इसके अंदर यूनिटाइज व्हील बेयरिंग भी ले सकते हैं, वो ऑप्शनल है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ अशोक लीलैंड यहाँ पे करती है। और ये 48 लीटर का इसके अंदर आप, आपको एड ब्लू टैंक मिलता है और यहाँ पे ये बी एस सिक्स सिस्टम मिलता है। और इसके अंदर आपको जो फ्यूल टैंक मिलता है वो तीन फ्यूल टैंक मिलता है, ऑप्शनल है तीनों, कोई सा भी ले सकते हैं आप, 220 लीटर, 300 लीटर और 375 लीटर। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन मिलते हैं फ्यूल टैंक के यहाँ पे। और ये बैटरी कट ऑफ स्विच के साथ यहाँ पे बैटरीज मिलती हैं आपको। और फ्रंट के अंदर आपको four I beam reverse Elliott type axle मिलता है और यूनिटाइज्ड व्हील बेरिंग भी ऑप्शनल मिलते हैं इसके अंदर फ्रंट में भी आपको। और फ्रंट में जो सस्पेंशन मिलता है आपको वो सेमी इलेप्टिकल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलता है और ऑप्शनल में आप पैराबॉलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन भी इसके अंदर ले सकते हैं। अब इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको S series C R S engine मिलता है, जो कि 5.6 लीटर का सिक्स सिलेंडर इंजन है। ये 200 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और 700 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। वहीं पे अगर इसकी क्लच की बात करते हो, इसके अंदर आपको तीन सौ अस्सी एम एम डाई की ऑर्गेनिक क्लच मिलती है, जो कि क्लच बूस्टर के साथ आती है। और इसके अंदर आपको छः गियर्स मिलते हैं और जो गियर बॉक्स मिलता है वो Z F six S eight fifty gear box मिलता है। वहीं पे अगर इसकी ग्रेडेबिलिटी की बात करें तो इसके अंदर आपको 17.20% की ग्रेडेबिलिटी मिलती है और काफ़ी पावरफुल और काफ़ी शानदार और फ्यूल एफिशिएंट इंजन है ये। अब इसके Cowl मॉडल के बारे में बात कर लेते हैं कि ये Cowl में आपको क्या-क्या मिलता है। वैसे तो पूरा आफ्टर मार्केट बनेगा इसका कैबिन वगैरह सब कुछ, लेकिन यहाँ पे आपको पावर स्टीयरिंग मिलती है और यहाँ पे देख सकते हैं आप साइड में इसके कंट्रोल्स मिलते हैं। ये ब्लोअर का कंट्रोल मिलता है, ये हैंड ब्रेक लीवर मिलता है और ये ब्लोअर देख सकते हैं आप, और ये इसका हैंड ब्रेक लीवर, ये इसके लाइट्स के कंट्रोल, ये इसके वाइपर्स के कंट्रोल। और जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसके अंदर आपको स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर और एक एमआईडी मिलेगा, जो कितना फ्यूल है वगैरह सब कुछ बताएगा। अभी ये बारिश वगैरह की वजह से गंदा हुआ पड़ा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना दोस्तों।